हलो नमस्कार गुड मॉर्निंग और वेलकम तू P.I.B. 24-7 मैं हूँ मनीश मिश्रा और आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं Economic Stimulus Part 2 of the आत्म निर्बर भारत पैकेज तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक एक अनौसमेंट पढ़ते हैं जो भी अनौस की गई थी अंटर थे स्टार्ट की गई है ताकि वो पर माइगरेंट लेबर फूट ग्रेंट प्रवाइड करा सके और फाइल केजी और वन किलोग्राम चना पर फैमली पर वन प्रवाइड कराया जा सके अगले दो महिने के लिए ताकि वो पर मन्त अफ में और जून 2020 अब्सलूटली फ्री ओफ कॉस्ट और यह पूरा का पूरा जो कॉस्ट है और यह जो कॉस्ट है वो है अप्रॉक्सिमेटली थी थाउजन फाउजन फाइड करोर नाव गईस दिस मूव इस अन एक्स्टेंशन अफ प्रदान मंतरी गरीब कल्यान योजना यह जो हमारा free food grains का सप्लाई है इसके लिए जो eligibility होगी यह उन migrant laborers के लिए है जिनके पास राशन कार्ट नहीं है बिकस्ट जिनके पास राशन कार्ट है और अगर किसी के पास राशन कार्ट नहीं है और वो migrant labor है तो उसको इस scheme के अंदर इस allocation के अंदर free food grain supply प्रवाइट कराए जाएगा for the month of May and June by the government of India now one nation one ration card की 100% national portability कर दी जाएगी by the month of March 2021 अब इससे फायदा ये होगा कि अगर कोई migrant worker है या फिर उसका कोई family member है तो वो किसी भी fail price shop से जो कि country के किसी भी कोने में है वहाँ से अपने PDS benefits को access कर सकता है वहाँ से अपना राशन ले सकता है इससे पहले ये rule था कि राशन कार जहाँ जिस भी state का है जिस भी UT का registered राशन कार था और जहाँ से भी उसकी जो भी PDS या फिर जो भी fair price shop जो भी इसके लिए allocated था वो केवल वहीं से ले सकता था ओके लेकिन अब जो है one nation one ration card के बाद ये होगा कि जो भी migrant worker है या कोई laborer है या उसका कोई भी family member है तो वो पूरी country में से किसी भी fair price shop से अपना राशन ले सकता है इसके लिए pilot scheme launch करी गई है recently to 23 states जिससे की 67 crore beneficiaries को benefit पहुंचा जाएगा by the month of August 2020 लेकिन March 2021 तक 100% national portability कर दी जाएगी of one nation one ration card नाव इसके अलावा एक scheme launch की जाएगी for affordable rental housing complexes for migrant workers and urban poor अब इसके scheme के अंदर होगा ये कि जितने भी government funded houses है in the cities उनको convert किया जाएगा into affordable rental housing complexes under public private partnership mode and इस scheme के साथ government will provide ease of living at affordable rent and this scheme will provide social security and quality life to migrant labor urban poor and students basically जो भी migrant labor होते हैं urban poor होते हैं और जो students होते हैं उनको रहने के लिए जगा प्रोवाइट कराई जाएगी by the government of India under this scheme और इसमें क्या होगा कि जितने भी government funded houses है शहरों में उसको convert कर दिया जाएगा into affordable rental housing complexes under public private partnership mode जिसका rent जो है बहुत जादा minimal होगा जिसको कोई भी migrant labor urban poor या कोई भी student afford कर पाएगा और जिससे क्या होगा उनका ease of living होगा at affordable rent और राइट इसके अलावा जो शिशु मुद्रा लोनीस थे शिशु मुद्रा लोनीस जो भी है उनके लिए 2% interest subvention प्रवाइट कर आएगा है for 12 months उके शिशु मुद्रा लोनीस के लिए 2% का interest subvention प्रवाइट कर आएगा है for the next 12 months और जो अभी मुद्रा शिशु लोन्स का जो current portfolio है वो है around 10 rupees 1.62 lakh crore का and इस measure से इस help से जो शिशु मुद्रा लोनी है 1500 crore का फायदा उनको in total मिलने वाला है और राइट नाओ आपको याद होगा दैट प्रदान मंत्री मुद्रा योजना लॉंच की गई थी इन देयर 2015 जिसके अंदर तीन तरीके के लोन्स प्रवाइट कराय जाते थे शिशु किशोर और तरुन तरी टाइपस ओफ लोन अंदर प्रदान मंत्री मुद्रा योजना इस शिशु किशोर और तरुन शिशु में लोन प्रवाइट कराय जाता है अब तू रुपीज 50,000 किशोर में फ्रॉम 50,000 रुपीज तू 5,000 रुपीज और इन तरुन इड़ रुपीज इड़ फ्रॉम रुपीज 5,000 तू रुपीज 10,000 ओके जो ये शिशु मुद्रा लोनी है जिनका लोन 50,000 रुपीज से कम का है उनको 2% का इंटरस सब्वेंशन प्रवाइट कराय जाएगा और जिससे की 1500 करोड रुपे का फाइदा 1500 करोड रुपे का रिलीफ मिलने का अनुमान है तू अल दर शिशु मुद्रा लोनी नाओ नेक्स जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनके लिए एक स्पेशल स्कीम लाँच की जाएगी ताकि उनको 10,000 रुपे तक का 10,000 रुपे तक का वर्किंग कापिटल प्रवाइट कराय जा सेगे ताकि उनको अपने बिजनेस को रिस्टार्ट कर सेगे जो कोवेट 19 का लॉपडाउन था उसकी वज़े से जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स थे उनका काम बिल्कुल रुप गया है तो उनके बिजनेस को रिस्टार्ट करने के लिए और एकॉनमी में उनका योगदान लाने के लिए स्ट्रीट वेंडर्स के लिए अब 2 रुपीज 10,000 का इनिशल वर्किंग कापिटल प्रोवाइड कराये जाएगा बाइद गवर्मेंट और इसके लिए 5,000 क्रोड रुपे का प्रोवीजन लई के आई है हमारी सरकार और इससे होगा ये कि जो 50 लाग स्ट्रीट वेंडर्स हैं टाइमली रिपेमेंट्स विल बी इंसेंटिवाइज थ्रू मोनेटरी रिवर्ड्स तो 5,000 क्रोड का प्रोवीजन है फॉर क्रेड़ फैसिलिटी फॉर स्ट्रीट वेंडर्स ना नेक्स्ट इस एक्स्टेंशन ओफ क्रेड़िट लिंक्ट सब्सिडी स्कीम प्रदान मंत्री आवास योजना अर्बन वाईज ये क्रेड़िट लिंक्ट सब्सिडी स्कीम है प्रदान मंत्री आवास योजना अर्बन की इसमें होता ये था कि जो भी लोर इंकम ग्रूप फैमिली या फिर EWS काटेगरी की फैमिली जो है ये एक्स्टेंट कर दी गई है अप तू मार्च 2021 मार्च 2021 तक एक्स्टेंट कर दिया गया है इस स्कीम को फोर मिडल इंकम ग्रूप पीपल मिडल इंकम ग्रूप में वो लोग आते जिनकी अनुवल इंकम छे लाग रुपे से 18 राग रुपे से छे लाग रुपे से ठारा लाग रुपे के बीच में हैं, और राइट, अर्लियर दिस स्कीम वस अब तू मार्च 31, 2020, but now it has been extended अब तू मार्च 2021, and this will benefit 2.5 लाग मिडल इंकम फैमलीज दूरिं 2020-21, and will lead to investment of over 70,000 करोर in housing sector, इससे अनुमान है कि जो धाई लाग मिडल इंकम 2021, and जिस से कि लगबग 70,000 करोड रुपे का investment आने की उमीद है in the housing sector, इससे फायदा यह होगा कि 70,000 करोड रुपे का जो investment आएगा, उससे housing sector को boost मिलेगा, और steel, cement, transport and other construction material जो भी है, उनके लिए जो demand है, वो increase होगी, और इनकी जो भी sectors है, जैसे steel manufacturing, cement, transportation, इन सब के अंदर, इन जो हमारी economy है, वो दीरे-दीरे करके revive होना start हो जाएगी, now next is Kampa funds for forestation and plantation works of Rs. 6000 करोड, now guys what is this Kampa, Kampa stands for company century, forestation, management and planning authority, यह launch किया गया था, यह enact किया गया था by Kampa Act in 2016, Kampa Act 2016 आया था जिसमें होता गाईज यह है कि जैसे माल लो कि कोई company है, let us say यह कोई company है, A, यह कोई किसी forest का कोई land use कर रही है, ठीक है, अब मालो की जब यह forest का land use करना चाहती है for any purpose, like for mining, for anything, okay, तो उसको इस land के बदले में जो है, एक fund देना पड़ेगा, जिसको हम किसमें deposit करते हैं, Kampa fund में, और उस fund का फिर इस्तमाल होगा, किसके लिए, forestation के लिए and plantation के लिए, All right, so this is how Kampa fund works, okay, let me repeat this, जैसे मालो की कोई company है, यह क्या कर रहा है, इस forest है, इस forest के इतने land का use कर रहा है, okay, अब जब वो इस land का use करेगा, तो उसके बदले में उसको कुछ funds प्रवाइड कराने पड़ेंगे under the Kampa fund, और वो जो fund होगा, वो equivalent होगा इस forest land के, मतलब कि इस forest land की जो एफोरेस्टेशन की जो भी value होगी, वो पूरा लोबूरा fund प्रवाइड कराया जाएगा under this Kampa fund and this fund will be then utilized to for eforestation and plantation works, all right, and इस Kampa fund में government ने 6000 करोड रुपे का fund प्रवाइड कराया है, now वैस Kampa fund में 6000 करोड रुपी प्रवाइड कराने का benefit क्या होगा, benefit यह होगा कि जो भी ए forestation होगी, और plantation work होगा, तो उसके लिए fertilizer चाहिए होगे, soil management चाहिए होगा, moisture conservation works चाहिए होगे, and forest and wildlife related जो भी infrastructure होगा, उसका develop किया जाएगा, तो उससे होगा यह कि job opportunities increase हो सकती है in urban, semi-urbal and rural areas as well as for tribal people, okay, so it includes artificial regeneration, assisted natural regeneration, forest management, soil and moisture conservation works, forest protection, forest and wildlife related infrastructure development, wildlife protection and management etc, so इन सभी चीज़ों से होगा यह कि job opportunities increase होगी in urban, semi-urban and rural areas and also for the tribal people job opportunities increase होने के chances है, because tribal people के आसपाग बहुत सारा जंगल area होता है, तो वहाँ पे अगर कहीं पे भी plantation और forestation होगी, तो यह एक opportunity ले के आएगा उनकी job के लिए, alright, now next is additional emergency working capital for farmers to nabad, अब जो nabad है, वो additional refinance support provide कराएगा 30,000 करोड रुपे का for meeting crop loan requirement, crop loan के लिए additional 30,000 करोड रुपे provide कराएगे to rural cooperative banks and regional rural banks, जो के फिर आगे चलके farmers को loan provide कराएगे crop loan, अब यह जो loan है guys, remember one thing कि यह 30,000 करोड का loan, उस 90,000 करोड के loan से अलग है, जो कि already nabad provide कराता है in the normal course, alright, यह उस 90,000 करोड में include नहीं किया जाएगा, this is over and above Rs. 90,000 करोड that will be provided by nabad to this sector in the normal course, normally 90,000 करोड रुपे कराता है, उसके अलावा 30,000 करोड रुपे और प्रोड कराएगे to meet the crop loan requirement to farmers and this will benefit around 3 करोड farmers and it will meet their post-harvest rabi and current खारिफ requirements, alright, so 30,000 करोड रुपे का crop loan requirement प्रोड कराएगा through nabad of Rs. 30,000 करोड रुपे का रुपे का रुपे कर to rural cooperative banks and regional rural banks जो कि आगे चलके farmers को loan provide कराएगे, now next is a special drive for farmers अंडर किसान credit card scheme of Rs. 2,00,000 करोड, so guys, जो भी PN किसान के beneficiaries हैं, उनको किसान credit card के through concessional credit provide कराएगा, okay, PN किसान beneficiaries को through kisान credit card concessional credit provide किया जाएगा और इसमें fisher man और animal husbandry के farmers को भी include किया जाएगा, ये question याद रखेंगे, not only just crop farmers, इसके अंदर fisherman और animal husbandry farmers की इंक्लूट किये जाएगे, and this will inject additional liquidity of approximately Rs. 2,00,000 करोड in the farm sector, and for this, by this 2.5 करोड farmers will be covered, alright, so there is a special drive for farmers, under किसान credit card scheme, किसान credit card scheme was launched in the year 1998 to provide loans to farmers at the concessional rates, alright, so guys, this was all about the economic stimulus part 2, under aatma nirbhar abhyyan package, so अब हम कुछ questions कर लेते हैं, based on जो भी हमने पढ़ा, alright, so question number 1 is, under the economic stimulus 2, aatma nirbhar abhyyan, interest subvention will be provided to Shishu Mudra loanee by the government, which of the following is not correct regarding this relief, so option A is 2% interest subvention will be provided, yes, it will be provided for 12 months, yes, loanee of rupees 50,000 are eligible, yes, it will be provided to tardy payees, no, it will not be provided to tardy payees, tardy payees का मतलब होते हैं, जो की late payee होते हैं, so हमने अगर आपको यादो अभी पढ़ा था, कि यह केबल prompt जो payee हैं, हमको provide कराये जाएगा, so option D will be the correct answer, guys, okay, and this will provide relief of about rupees 1500 करोर to all the Shishu Mudra loanee, so therefore, यह भी जो हमारा statement है, correct है, so therefore, option D will be the correct answer, Now, next question is, according to finance minister, a special scheme will be launched within a month to facilitate easy access of credit to street vendors, under this scheme, the bank credit facility for initial working capital of Dash for each enterprise will be extended, so guys, इसमें initial working capital provide कराये जाएगा, street vendors को of up to rupees 10,000, ताकि वो अपने जो enterprises है, अपने business है, वो उसको दुबार से start कर सके, Okay, so option A, up to rupees 2000 is the correct answer. Now, question number 3 is, to boost the housing sector and benefit 2.5 lakh middle income families during 2021 and to lead investment of over rupees 70,000 करोर in housing sector, the credit link subsidy scheme for middle income will be extended up to March 2021, this sub scheme comes under which scheme, so guys, this sub scheme comes under Pradhan Mantri, Abas, Yojna, Arban, Pradhan Mantri, Abas, Yojna, Arban was launched in the year 2015 under ministry of housing, urban, housing and urban affairs and the vision of Pradhan Mantri, Abas, Yojna, Arban is housing for all by the year 2022 and under this credit link subsidy scheme, जो central government है, वो interest subsidy प्रोइड करती है, to the eligible customers like middle income group family, economically weaker sections and LIG families in India by bringing down their housing loan EMIs by over 2,000 per month, तक का जो interest subsidy है, वो प्रोइड कराया जाता है, under credit link subsidy scheme, अगर कोई LIG, MIG या EWS category की family कोई घर खरीती है, तो, now question number 4, according to the finance minister, plans worth Rs. 6,000 crore would be approved shortly under CAMPA, to generate employment for tribals in the areas of forestation and regeneration activities in urban, semi-urban and rural areas, what is the full form of CAMPA, so अभी हमने देखा था, that the full form of CAMPA is compensatory forestation fund management and planning authority, compensatory forestation fund management and planning authority, and it was enacted by CAMPA Act of 2016, all right, now question number 5 is, under aatma nirwar abhyan, a special drive will be undertaken to provide concessional credit to Pradhan Mantri, Kisaan Samman Nidhi और PN Kisaan Beneficiaries through Kisaan Credit Card, which new group or groups will be included in this drive, so, इसमें fisherman को और farmer, जो है, जो कि animal husbandry वाले farmers है, उनको भी include किया गया है, so option 2 and 3 are correct, which means option B, 2 and 3 will be the correct answer to this question, तो ध्यान रखना गाईज, इसमें fisherman और animal husbandry farmers को भी include किया गया है, ताकि उनको भी किसान credit cards के थूँ, जो भी PM किसान beneficiaries है, उनको concessional credit provide किया जा सके, and remember किसान credit card was launched in the year 1998, to provide loans to farmers at the concessional rate of interest, all right, so guys, that's it for today's session, I hope you like it and आपको सारे provisions clear है, of the economic stimulus part 2 of Aatmanilbar package, for more updates, do subscribe our channel and press the bell icon, मिलते हैं नेक्स session में, thank you so much for watching, goodbye, take care, God bless and keep watching PIB 24-7.